Hello friends, my name is Vijay. ये हमारा सिक्स्थ tutorial है PHP का, जिसमें मैं आपको बताऊंगा सिंगल कोटेशन और डबल कोटेशन के यूज़ के बारे में। सबसे पहले देखिए, आपने अगर PHP की आपके पास बुक होगी या फिर ऑनलाइन आपने कहीं पढ़ा होगा तो कहीं पर सिंगल कोटेशन का यूज़ होता है, कहीं पर डबल कोटेशन का। देखिए ई को डबल कोटेशन के अंदर हम लिखते हैं, ये हमने लिखा इस तरीके से। अब देखिए एक और यू ई को यूज़ करते हैं जिसमें हम सिंगल कोटेशन का यूज़ करेंगे। और देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं आप इस तरीके से। हमने लिखा सिंगल कोटेशन के अंदर। अब देखिए इसे सेव करते हैं और इसे रन करेंगे तो आप देखेंगे इस तरीके से हमारा आउटपुट आ गया। इसे नेक्स्ट लाइन पर लिख लेते हैं, ब्रेक कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से लिखेंगे my name is विजय और my name is जो भी आप लिखना चाहें उस तरह से लिख सकते हैं। और ये आपका अलग अलग लाइन में आ गया। इसमें हमने डबल कोटेशन यूज़ किया है, इसमें हमने सिंगल कोटेशन यूज़ किया है। देखिए सिंगल कोटेशन यूज़ करने का यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि जो सिंगल कोटेशन होता है हमारे डबल कोटेशन से फास्ट होता है, इसलिए हम सिंगल कोटेशन का यूज़ करते हैं जब हमें सिर्फ नॉर्मल प्रिंट कराना होता है कोई भी चीज़। Let us suppose कीजिए मैंने एक वेरिएबल लिया, वेरिएबल बनाने के लिए डॉलर का साइन लेंगे, मैं इसे नेम देता हूँ और डबल इसमें कुछ वैल्यू स्टोर करता हूँ, डबल कोटेशन लगाएंगे, मैं स्टोर करता हूँ विजय। अब देखिए सेमी कोलन लगाएंगे। फिर देखिए अगर मैं इस वेरिएबल को यहाँ <clears throat> sorry अगर मैं इस वेरिएबल को यहाँ पर यूज़ करूँ तो मुझे लिखना पड़ेगा डॉलर और यहाँ पर लिखना पड़ेगा नेम। और अगर मैं इसी वेरिएबल को अपनी सेकंड लाइन पे यूज़ करूँ, फिर से डॉलर नेम लिख के देखिए सेव करता हूँ इसे, मैं रिफ्रेश करूँगा तो देखिए हमारा आपके दोनों आउटपुट में देखिए अंतर देखिए, यहाँ पर आ गया विजय और यहाँ पर आउटपुट आ गया डॉलर नेम। आप देख रहे होंगे यहाँ पर डॉलर नेम लिखा हुआ है, आ रहा है आउटपुट, देखिए डॉलर नेम आ रहा है। तो ये इसलिए आ रहा है क्योंकि सिंगल कोटेशन में आप जो भी लिखते हैं वो एज अ स्ट्रिंग उसे पास कर देता है। वो ये नहीं समझेगा कि ये वेरिएबल है और इसकी वैल्यू हमें लिखनी चाहिए, ये क्या करेगा सीधे उसी को प्रिंट कर देगा। और लेकिन डबल कोटेशन में हमारा क्या होता है, ये वेरिएबल को वेट करता है। ये हमारा वेरिएबल है, इसको समझ जाएगा कि ये वेरिएबल है, इसकी जगह इसकी वैल्यू को रख देगा और प्रिंट कर देगा। अगर आप वेरिएबल यूज़ करना चाहते हैं सिंगल कोटेशन के अंदर तो आपको लगाना पड़ेगा डॉट। डॉट लगाने के बाद लगाइए अब डॉलर का साइन और फिर लिखिए नेम। इससे क्या होगा, आप इस वेरिएबल को यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। सेव करेंगे इसे, अब देखिए आउटपुट, ये देखिए हमारा आउटपुट में चेंज हो गया, यहाँ पर आ गया विजय और यहाँ पर भी इस तरीके से आ गया विजय। तो इस तरीके से आप सिंगल और डबल कोटेशन का यूज़ कर सकते हैं। और देखिए डबल कोटेशन, अब आप सोच रहे होंगे कि सिंगल कोटेशन का यूज़ क्या है। देखिए इसे पहले डिलीट कर लेते हैं। अगर मैं इसके अंदर एच HTML के टैग यूज़ करूँ लिंक का, जो कि होता है A H E R F href is equal to double quotation, double quotation में हम लिंक देते हैं W W W dot Google dot com इस तरीके से, और इसके बाद इसे क्लोज करते हैं और यहाँ पर जो भी हमें अपेयर करना होता है अपने आउटपुट में, जो भी हमें लिंक जो हमें दिखाना होता है, तो उसमें लिखते हैं हम यहाँ लिखते हैं क्लिक मी इस तरीके से, और फिर हम लिखते हैं स्लैश ए। ये हमने बंद कर दिया। अब देखिए इसे मैं सेव करूँ, इसे रन करूँ तो देखिए सबसे पहले तो ये एरर शो करेगा। ये एरर क्यों शो करेगा, हम हम <clears throat> सॉरी हमारे लिए तो हमने क्या दिया है, एक आ, पास किया हुआ है हमने एक क्या बोलते हैं लिंक, और फिर हमने इस तरीके से लिंक पास किया हुआ है। लेकिन एस PHP के लिए देखिए सबसे पहले डबल कोटेशन स्टार्ट हुआ, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये क्या समझेगा कि ठीक है इसे हमें प्रिंट करना है, लेकिन इसके बाद जो हमारा आउटपुट है वो इसमें एरर शो करेगा। देखिए इस कंडीशन में हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंगल कोटेशन का यूज़ कर सकते हैं। सिंगल कोटेशन, अगर आप सिंगल कोटेशन का यूज़ यहाँ पर करेंगे तो देखिए क्या होगा, ये समझेगा कि अच्छा इस पूरे को प्रिंट करना है और ये जो है ये इस लिंक के अंदर है। सेव करते हैं इसे, रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे इस तरीके से आ गया क्लिक मी, और अगर इस पर क्लिक करेंगे तो ये सीधे आपको गूगल पे रिडायरेक्ट कर देगा, गूगल के पेज पे आप इस तरीके से चले जाएंगे। तो जब आप किसी और टैग का यूज़ करते हैं जिसमें डबल कोटेशन का यूज़ होता है तो उस टाइम भी आप सिंगल कोटेशन का इस तरीके से स्टार्टिंग में यूज़ कर सकते हैं। Thank you for watching this video, please subscribe my channel. Vijay out.